लखनऊ के अवध शिल्प ग्राम में तीन दिन तक चलने वाले यूपी दिवस का कुछ ही देर में उद्घाटन होने वाला है। सीएम योगी और राज्यपाल आनंदीबेन पटेल कुछ ही देर में यूपी दिवस का उद्घाटन करेंगी। उद्घाटन के बाद सीएम योगी और आनंदीबेन पूरे शिल्पग्राम का भ्रमण करेंगे। यूपी दिवस को लेकर यूपी सरकार कई कार्यक्रमों का आयोजन भी करवा रही है और कुछ ही देर के बाद इसका शुभारंभ किया जाएगा। दोपहर डेढ़ बजे इसमें मशहूर कॉमेडियन राजू श्रीवास्तव मेले में आएंगे और लोगों का मनोरंजन भी करेंगे और इसके बाद शाम को अवधी गायिका वंदना मिश्रा अपनी गायकी से समा भी बांधेंगी। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश चौबीस जनवरी यानी कि आज के दिन राज्य के रूप में अस्तित्व में आया था। चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को राम नाईक जब यूपी के राज्यपाल बने थे तो उन्होंने यूपी दिवस मनाए जाने का कॉन्सेप्ट लाया था और ये तीसरी बार मनाया जा रहा है। इस कार्यक्रम का आयोजन शहीद पथ के नजदीक अवध शिल्पग्राम में पर्यटन विभाग की ओर से किया जा रहा है। तो तीन दिन तक चलने वाले यूपी दिवस कार्यक्रम में अलग अलग प्रदर्शनी, रंगारंग कार्यक्रम और सरकार की योजनाओं का लोकार्पण शामिल होगा।
यूपी दिवस के कार्यक्रम की तैयारियां शुरू हो गई, बस इसका आगाज कुछ ही देर में होने वाला है, क्योंकि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री यहां पर उद्घाटन करने के लिए पहुंचने वाले हैं। उसके पहले आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहां पर दूर दूर से आए हुए कलाकार जो हैं वो अपनी परफॉर्मेंस दे रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे ढोल नगाड़ों के साथ लगातार वो अपनी एक परफॉर्मेंस दे रहे हैं। बाहर बाहर से ये कलाकार आए हुए हैं। इधर पे आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये कलाकार एक तरह से खुश दिखाई दे रहे हैं। लगातार वो अपनी प्रस्तुति दे रहे हैं, क्योंकि कुछ ही देर में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री यूपी दिवस के कार्यक्रम में पहुंचेंगे, इसका उद्घाटन करेंगे। तो वहीं पे कलाकार जो है वो काफी उत्साहित नजर आ रहे हैं। अब से कुछ ही देर में मुख्यमंत्री पहुंचेंगे, उनको अपने सामने पाकर अपनी यहाँ पे वो एक प्रस्तुति दे रहे हैं, जिसमें आप देख सकते हैं कि अपनी कला का पूरे तरीके से प्रदर्शन किया जा रहा है। तो आपको बता दें कि कुछ ही देर में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ यहाँ पर पहुंचेंगे, उनके साथ ही उत्तर प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल भी पहुंचेंगे और इस कार्यक्रम का उद्घाटन करेंगी, जिसके बाद ये कार्यक्रम अपना सुचारू रूप से आगे चलेगा। संदीप खेर, कैमरा पर्सन प्रियांश के साथ are nine T V, Lucknow.
तो कुछ ही देर के बाद यूपी को सत्तर साल पूरे होने का जश्न मनाया जाएगा और इस खबर पे ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ हमारे संवाददाता लखनऊ से फोन लाइन पे बने हुए हैं नरेंद्र। आपसे जानना चाहेंगे कि नो डाउट आज यूपी के लिए बेहद ही खास दिन है, ऐसे में इस दिन को और भी ज्यादा खास बनाने के लिए क्या कुछ तैयारियां की गई हैं?
माध्यम से हम एक उन्नत उत्तर प्रदेश का निर्माण कर रहे हैं और इसीलिए इस समारोह में जब विश्वकर्मा श्रम सम्मान दिया जा रहा है, तो साथ ही उन बड़े उद्यमियों को भी सम्मानित कर रहे हैं जिन्होंने निवेश करके उत्तर प्रदेश का स्वर्णिम इतिहास रचने में हमारा सहयोग किया।
देखिए, अवध शिल्प ग्राम में एक बड़ा कार्यक्रम आयोजित कर उत्तर प्रदेश का अपना दिवस मनाया जा रहा है, जिसको लेकर कई दिनों से तैयारियां चल रही थी। सीएम योगी आदित्यनाथ थोड़ी ही देर में अवध शिल्प ग्राम में पहुंचेंगे, जहां पर कार्यक्रम का शुभारंभ किया जाएगा। इस बार सबसे बड़ी बात यह है जो जिस पर प्रदेश सरकार ज्यादा फोकस कर रही है, अठारह अटल आवासीय विद्यालयों का शिलान्यास सीएम योगी आदित्यनाथ यहाँ पर करेंगे। और इस विद्यालयों की खासियत ये होगी कि इसमें गरीब, मजदूर और बेसहारा बच्चे, अनाथ बच्चे जो है उनको मुफ्त शिक्षा दी जाएगी और उनके आवास की व्यवस्था होगी, खाने की व्यवस्था होगी।
निवेश के माध्यम से
ये अपने आप में एक बड़ा कदम होगा उन बच्चों के लिए जिनके पास पैसा नहीं रहता है, जिनके गार्जियन नहीं रहते हैं, जो अनाथ रहते हैं, जो मजदूरी करते हैं, इनके लिए एक बड़ी सौगात होगी।
उत्तर प्रदेश का परिवेश बदल रहा है। और हम सब की इच्छा है कि एक तरफ एक उत्पाद और ग्रामोद्योगों की जितने भी उत्पाद हैं देश विदेश तक पहुंचे और इसके लिए उद्योग विभाग पूरी तरह से प्रयत्नशील है।
जो अठारह मंडल हैं सभी में एक एक विद्यालय दिए जाएंगे। तो एक तरीके से देखा जाए तो अटल बिहारी वाजपेयी को भी एक आ, के नाम को लेकर जो बातें हो रही थी कि उस पर कुछ काम किया जाए, विपक्ष भी तंज कस रहा था, ये सिलसिला अब उत्तर प्रदेश में शुरू हो चुका है।
माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने जब से मुखिया बनकर उत्तर प्रदेश का दायित्व संभाला, तब से लेके आपने अनेकों ऐसे कार्यक्रम हुए जो व्यक्तिगत नहीं जिसने पूरे देश में पूरी दुनिया में Uttar Pradesh का नाम रोशन किया, नए उत्तर प्रदेश।
आज आज इसका आगाज होगा। वहीं आज उत्तर प्रदेश के C M Yogi Adityanath tribal museum का भी उद्घाटन शिलान्यास शिलान्यास करेंगे यहाँ से, जो Balrampur medical college S D P G I में खोला जाएगा। और तमाम उद्योग उद्योगों को, जो कुटीर उद्योग धंधे थे उनके क्षेत्र में जिन लोगों ने स्टार्टअप ने अच्छा काम किया है, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के लिए जिन्होंने अच्छा काम किया है, आज उनको सीएम योगी आदित्यनाथ सम्मानित करेंगे।
चाहे यूपी इन्वेस्टर समिट हो या फिर दो बार ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी की अभूतपूर्व सफलता, या फिर विश्व उद्घाटन का आयोजन हो या आगरा का सम्मेलन हो, या किसी तरह निरंतर हम आगे बढ़ रहे हैं।
और यहाँ अवध शिल्प ग्राम में जो तैयारियां की गई है उसमें पूरे उत्तर प्रदेश की झांकी को सजाया गया है।
और आप आप जानते हैं कि आने वाले समय में के माध्यम से भी पूरी दुनिया के रक्षा उद्योग से जुड़े उद्यमी
जो यहाँ का हुनर है, किस तरीके की कलाकारी है और कौन-कौन से उत्पाद उत्तर प्रदेश को आगे बढ़ाए हैं और किनका किनका पहले बहुत महत्व रहा है, जिनको लेकर उत्तर प्रदेश मशहूर रहा है, वो सारी चीजें यहाँ पर प्रदर्शनी में दिखाई जाएंगे।
लखनऊ में जमा होंगे और उत्तर प्रदेश को गौरव मिलेगा, जैसा कि गौरव है राष्ट्रीय युवा उत्सव के रूप में
स्टॉल लगाई गई है और उत्तर प्रदेश का जो वैभव रहा है, जो इतिहास रहा है, जो धार्मिक महत्व रहा है, उसको भी दर्शाया गया है। चाहे वो अयोध्या की झांकी हो, बनारस की झांकी हो, मथुरा वृंदावन की झांकी हो, और जो महापुरुष थे उनका विदेशों से कितना लगाव था और जो विदेशों में उनके स्मारक हैं, मंदिर हैं, उनको दिखाया गया है।
ऐसे तमाम आयोजनों से प्रदेश को वो उत्तर प्रदेश जिसने एक लंबी यात्रा की, कितने नाम बदले, कितनी
एक तरीके से उत्तर प्रदेश का जो वैभव पहले रहा है, पुराणों में रहा है और धार्मिक ग्रंथों में रहा है और जो इसका इतिहास रहा है, इसकी झांकी प्रस्तुत की जाएगी।
कितने उतार चढ़ावों के बाद आज उत्तर प्रदेश यहाँ तक पहुंचा है।
एक तरीके से देखा जाए तो उत्तर प्रदेश अपने दिनों को याद करेगा, अपने वैभवशाली दिनों को याद करेगा और
अठारह सौ पच्चीस से पहले
जी
उन चीजों को याद करेगा जिनको लेकर उत्तर प्रदेश जाना जाता है, मशहूर है।
उत्तर पश्चिम प्रांत के नाम से जाना जाता था। अठारह सौ उनहत्तर संयुक्त प्रांत आगरा निगम अवध के नाम से इसे जाना गया था और उन्नीस सौ पैंतीस संयुक्त प्रांत के नाम से ये जाना गया था
और जो युवाओं के लिए बेरोजगार के बेरोजगारी दूर करने के लिए प्रदेश सरकार ने काम किए हैं, उसका भी प्रेजेंटेशन यहाँ पे किया जा रहा है कि आखिर योगी सरकार बनने के बाद तीन सालों में क्या क्या काम किए गए
जी
और चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से इसे उत्तर प्रदेश नाम मिला।
और कितने लोगों को रोजगार मिला और कौन से कुटीर उद्योग धंधों ने गति पकड़ी है, उसकी प्रदर्शनी यहाँ पर लगाई गई है।
तो छब्बीस जनवरी
एक तरीके से देखा जाए तो उत्तर प्रदेश के लिए विकास के लिए जो खाका योगी सरकार ने खींचा था उसका प्रेजेंटेशन होगा।
जी
यहाँ तमाम विभागों की मंत्री मौजूद है और तमाम अधिकारी प्रदेश सरकार के उच्च अधिकारी मौजूद हैं जिनकी देखरेख में।
जी बिल्कुल नरेंद्र, मतलब साफ समझा जा सकता है कि पूरे यूपी की खूबसूरती इस कार्यक्रम के माध्यम से देखने को मिलेगी। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए।